बेटा जी, राजा बेटा जी, अब हम नए टॉपिक का नाम लिख लेते हैं और इस टॉपिक का नाम लिख लीजिए फाइनल अकाउंट। लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है for your intermediate, for your final, for your articleship, for your career in total. मतलब आप एक समझ लो, आप जीवन में कुछ भी करना, मतलब तू CA मत बनना, तू डॉक्टर बन जा, इसके बाद में तूने डिसाइड किया नहीं भाई मेरी जिंदगी झंडे, मैं डॉक्टर बनेगा, डॉक्टर बन जा तू, उसके बावजूद फाइनल अकाउंट आना चाहिए, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि क्या प्रॉफिट कमा रहे हो, क्या लॉस हो रहा है। आप संस्थान खोल दो, संस्थान में भी बेटा हिसाब किताब रखना है, किस तरीके से हिसाब किताब रखना है, उसके लिए फाइनल अकाउंट आपको आना ही चाहिए। तो बेटा जी इस बात पे गौर फरमाना एक बार अच्छे से कि फाइनल अकाउंट तो भाई जी आप किस प्रोफेशन से हो, कौन सी जगह पे, कोई फर्क नहीं पड़ता, फाइनल अकाउंट तो आना ही चाहिए। तो राजा बेटा जी फाइनल अकाउंट के बारे में मैं अब आपको कहता हूं कि दो प्रकार के फाइनल अकाउंट आपके सिलेबस में है। पहला वाला मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी, एक काम करते हैं थोड़ा सा और डिटेल में समझते हैं। सो फाइनल अकाउंट को मैं कहूंगा कि आप तीन हिस्सों में डिवाइड कर सकते हो। एक manufacturing entity, manufacturing entity, trading entity और लास्ट वाली है सर्विस इंडस्ट्री। तो यदि मैं आपको कहूंगा कि मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी है, ट्रेडिंग एंटिटी है, सर्विस एंटिटी है, एग्रीड, ये सब बातें आपको मैं बोल रहा हूं। मैन्युफैक्चरिंग, ट्रेडिंग और सर्विस एंटिटी, ऐसे मैंने तीन नाम आपको बताया, इनके एग्जाम्पल दे देता हूं। तो पहला वाला मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी का नाम बताता हूं मैं, right. Let's take an example, can I not say Samsung, right, Dell, Apple, right, Patanjali, then I would like to say जो भी तुमको, Reliance, these are all what manufacturing entity. Trading entity का नाम बताता हूं मैं, can I not say DMart, डीमार्ट के बाद में अगर मैं आपको नेक्स्ट नाम दूं इसके अंदर ट्रेडिंग में बिग बाजार या ग्रोसरी स्टोर, ये यहां पर मैन्युफैक्चरिंग नहीं करते, ये ट्रेडिंग करते, ग्रोसरी स्टोर। सर्विस एंटिटी का नाम दूं तो डीटीडीसी, राइट। हॉस्पिटल, वकील, that is lawyer, agreed. All this things come under the service entity. अब बेटा जी जो आपका मैन्युफैक्चरिंग है उसके लिए जो अकाउंट बनते हैं उनके नाम बता रहा हूं। पहला वाला बनता है manufacturing account, manufacturing account, manufacturing account के बाद में बनता है ट्रेडिंग अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट के बाद में इधर बनता है पी एंड एल अकाउंट, और फिर इसके बाद में बनती है इधर बैलेंस शीट। कॉमन सेंस की बात है, मैन्युफैक्चरिंग में हमको मिलती है कॉस्ट कितनी हुई, उस गुड्स की कॉस्ट कितनी हुई। जैसे कोई एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है, राइट, सो पहले मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बनाएंगे फार्मास्यूटिकल कंपनी कि भाई हमारी लागत, हमारा खर्चा कितना आया, वो खर्चे से वो पता करते कि भाई हमने इतनी सारी टैबलेट्स बनाई, इतना सारा इंजेक्शन बनाया और उसकी कॉस्ट इतनी आई। उससे आपको मिलेगी कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्ट, क्योंकि आप किसी से बाय नहीं कर रहे हो। जैसे आपके पास परचेसेस है ही नहीं, आपके पास परचेसेस रॉ मटेरियल का है। अभी तक आप क्या कर रहे थे बचपन से, ट्रेडिंग अकाउंट था, बिंदास परचेसेस ले सेल कर। अबे परचेसेस क्या कर रहा है, फिनिश गुड्स का परचेसेस कर रहा है, इसलिए सेल कर पा रहा है। बट अगर बनाकर बेच रहा है तो क्या करेगा, राइट। अब तू देख ले मटका बना रहा है तो मटके के लिए तुझे लगती है मिट्टी, अब वो मिट्टी, पेंट, राइट, वो सारी चीजें, या फिर उसको हीट करना पड़ता है, वो सारा जो खर्चा है उसको परचेसेस नहीं बोल सकता। उससे तुम मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट निकालेगा और मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट को डालेगा ट्रेडिंग अकाउंट में, और ट्रेडिंग अकाउंट से निकलेगा जीपी या जीएल ग्रॉस लॉस, और यहां पर निकलेगा एनपी या एनएल, और वो डालेंगे हम कैपिटल में और बैलेंस शीट होगी टैली। ये बात हुई मैन्युफैक्चरिंग के लिए। बट अगर मैं आपसे बात करूं कि कोई ट्रेडिंग है, सो ट्रेडिंग वाला सिर्फ बनाता है ट्रेडिंग अकाउंट, राइट, और फिर उसके बाद में वो बनाता है पी एंड एल अकाउंट, और फिर वो बनाता है बैलेंस शीट। एग्रीड। ये किस केस की बात कर रहा हूं मैं, ट्रेडिंग वालों की। अगर सर्विस एंटिटी वाला बोलता है तेरी की, अपन तो directly P and L account बनाता है भाई साहब, क्योंकि अपने यहां पर कोई ट्रेडिंग होता ही नहीं है, राइट, कुछ ट्रेडिंग है ही नहीं। एक कोई आर्किटेक्ट है क्या ट्रेडिंग करेगा, एक लॉयर है क्या ट्रेडिंग करेगा, वो तो सर्विसेज दे रहा है, एक डॉक्टर है क्या ट्रेडिंग करेगा, और वो वहां पर पी एंड एल अकाउंट के बाद में बना देता है बैलेंस शीट। तो बेटा जी आपको एक चीज के बारे में पता होना चाहिए बहुत अच्छे से सही से कि बेटा जी इस प्रकार के तीन तरीके से फाइनल अकाउंट बनते हैं। एग्रीड। जब ये आपको बात समझ में आ गई, so then we are expected to go ahead and understand what all is there in manufacturing account. So पहला वाला मैं बता रहा हूं, मैन्युफैक्चरिंग को विजुअलाइज करो।
ये फैक्ट्री है, राइट। इस फैक्ट्री में लोग काम कर रहे हैं, टना टना डिच, डिच, गाना चल रहा है, दम लगा के, हाइशा, इधर काम चल रहा है। इधर कुछ एक मशीन है ऐसी, मेरी ड्राइंग तुम्हें मालूम है ना कैसी है। इधर कुछ एक मशीन है, राइट, इधर से कुछ तो गिर रहा है इस मशीन से, राइट। ये लोग काम कर रहे हैं उधर, बाप रे बाप, ये सब सब काम चल रहा है, फैक्ट्री में चल रहा है काम। फैक्ट्री से काम होने के बाद में ये माल पहुंचा इधर, ओहो, ये माल पहुंचा इधर, ऐसे डिचकी डिचकियां, ये माल पहुंचा इधर, ये माल हो रहा है सेल, इस माल को क्या कर रहे हैं हम, सेल कर रहे हैं यहां से, ठीक है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट हायर बा, इधर एक प्यारा सा ऑफिस है, थीम बेस्ड ऑफिस बनाया गया एकदम ऑफिस है। ऑफिस में काम चल रहा है किसका, तो सुनते अकाउंटिंग हो रही है इधर, इधर अकाउंटिंग हो रही है, राइट, इधर ऑडिट हो रहा है, इधर एसी है, इधर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है, इलेक्ट्रिसिटी लग रही है, कर रही है, राइट। ये तुम्हारा ऑफिस है वगैरह वगैरह। अब मैं आप सभी लोगों से पूछना चाहता हूं, आप मुझे बताइएगा जरा सोच समझ के कि आपको फैक्ट्री में क्या-क्या दिख रहा है। मैं आपको बता दूं ये फैक्ट्री किसकी है। सो ये फैक्ट्री है, और प्लीज गोबर गोबर मत करना, मैं थप्पड़ थप्पड़ लगाऊंगा। तुमको फैक्ट्री में क्या-क्या दिख रहा है मैं बता रहा हूं। ये कार की फैक्ट्री है, कार। सो कार की फैक्ट्री में तुम्हें क्या-क्या दिख रहा है मुझे बताइए। मैं इंतजार करूंगा आपके आंसर का, जब तक आंसर नहीं आ जाता तब तक आगे नहीं जाऊंगा। तब तक मेरे रसगुल्ले बच्चों, जो जो व्यक्ति पेन ड्राइव में मुझे देख रहा है, प्लीज आप भी लिखिए कि कार की फैक्ट्री में आपको क्या-क्या दिख रहा है। सर मैं तो कभी फैक्ट्री में गया ही नहीं कार की। अबे तू इसकी फैक्ट्री में गया है क्या जहां पर ये बनती है ब्रेड? तो ब्रेड की फैक्ट्री में क्या दिखता है वो देख। तू जिस फैक्ट्री में गया होगा उस फैक्ट्री में क्या दिख रहा है वो लिख। फैक्ट्री में जा, मैंने बोला कि कार की फैक्ट्री में गए, बट जो जो बच्चे कार की फैक्ट्री में कहीं नहीं गए वो मुझे बताया कि वहां पर आपको क्या-क्या देखने को मिलता है। आओगे जब तुम साजना। और ध्यान रहे, अगर गलत आंसर दिया ना तो शादी नहीं होएगी, फिर बन जाओगे मामा। सो ये बच्चा बोल रहा है कि वर्कर्स दिख रहे हैं, वेरी गुड। सो वर्कर्स को दिया जाता है वेजेस, बिल्कुल सही है। और मशीन दिख रही है, इंजन दिख रहा है, बरोबर है, तो उधर लगेगा depreciation on plant and machinery, ठीक है। स्टील दिख रहा है, थर्ड रॉ मटेरियल दिख रहा है, वेरी गुड, तो इसको लग जाएगा रॉ मटेरियल। इधर कुछ रॉ मटेरियल, कुछ आधी कंप्लीटेड चीजें भी तो होगी, आधी कंप्लीटेड चीजें, right. So can I not say work in progress?
work in progress, right. उधर एक जरा दिशा बता रही हो, सुनो मेरी बात जरा ध्यान से। उधर एक पावर का पॉइंट है, उधर हाथ लगाओ, उधर हाथ लगाओ, हाँ लगाओ लगाओ, करंट लग गया, करंट लग गया, करंट लग गया, ये क्या है? पावर। अरे कुछ नहीं हो, कुछ नहीं बाबा। <laughs> पावर, पावर, पावर लगता है कि नहीं लगता है? करंट, इससे काम चल रहा है पूरा। Yes, so machine, tools, etcetera etcetera. मतलब फ्लोर पर, फैक्ट्री के फ्लोर पर जो जो काम हो रहा है उससे रिलेटेड सारा का सारा एक्सपेंसेस ये कहां जाएगा? मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में जाएगा। इधर दो प्रकार की इन्वेंट्री होती है, एक रॉ मटेरियल और एक work in progress. Yes और नो? अब मैं आपसे पूछता हूं कि ये ऑफिस, ऑफिस नहीं, सेल कर रहे हो, ये ट्रेडिंग है, जहां पर ट्रेडिंग हो रही है, डनन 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 ट्रेडिंग। सो ट्रेडिंग में आपको क्या क्या मिलेगा? सो यहां पर आपको मिल रहा है finish goods, finish goods, finish goods के बाद में इधर मिलेगा सेल्स, एग्रीड, इधर से होगा सेल्स। ये बस ध्यान में रखना कि फिनिश गुड्स, यहां से माल निकला, आगे फिनिश गुड्स, और फिर उसको क्या किया जाता है? सेल। सेल करने के बाद में राजा बेटा जी इधर मैं आपको बताता हूं, ऑफिस में आपका खर्चा लगता है printing and stationery, agreed. Second level पर मैं अगर आपको बताऊं इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी। थर्ड लेवल पर मैं बता दूं तो मिलेगा आपको सैलरी, राइट। और फिर क्या क्या आ जाएगा फोर्थ नंबर पर, can I not say postage, advertisement, interest, discount allowed, bad debts, etcetera etcetera, agreed. So बेटा जी इधर भी आएगा डेप्रिसिएशन, नाइन्थ डेप्रिसिएशन। जो एसी इधर लगा हुआ है उस एसी का डेप्रिसिएशन इधर आएगा, बट जो फैक्ट्री में लगी हुई मशीन है उसका डेप्रिसिएशन कहां जाएगा? फैक्ट्री में लगी हुई मशीन का डेप्रिसिएशन कहां जाएगा? मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में। सो बेटा जी मैं आपको बता रहा हूं यह है मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट, और मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में आपको क्या मिलता है? कॉस्ट। ये कॉस्ट ट्रांसफर होती है ट्रेडिंग अकाउंट में, ओके। इधर ये ऐड हो गई कॉस्ट, और इधर से निकलता है आपका जीपी या जीएल, और ये जीपी और जीएल जाता है पी एंड एल अकाउंट में, और यहां से मिलता है आपको नेट प्रॉफिट या नेट लॉस, और ये जाता है बैलेंस शीट में। आशा करता हूं कि आपको समझ में आया बेटा जी कि manufacturing account will show you what cost, it will not show profit और loss. Trading will show gross profit or gross loss, and at the same time, my dear friend, your P&L account will show definitely net profit or net loss. Appreciate this. If you people have understood so far, it becomes now very important, paramount importance that we see the format.
of manufacturing account, क्योंकि बाकी की सब चीजें बाद में, तो पहले हम मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट का फॉर्मेट सीखेंगे और एक बार मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट का फॉर्मेट सीख गए उसके बाद में मैं आपको एक होमवर्क दूंगा, उस होमवर्क के तहत आपको ये फॉर्मेट लिख कर लाना है। लेटेस्ट काम करते हैं, पहले यूनिट टू पढ़ना कभी भी। तो ये जो मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट है इसके अंदर कितने अकाउंट बनते हैं मैंने आपको पहले ही बताया था कि manufacturing account, trading account, P and L account and balance sheet. तो यहां पर यदि आप देखेंगे तो आपको मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट दिया हुआ है, राइट, ये रहा, ये आपको आना चाहिए। तो बेटा जी ये चीज का स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फोटो ले लीजिए इसकी, मुझे पता है स्क्रीनशॉट नहीं आता है तो चिल्लाना मत, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फोटो ले लीजिए, जो भी पॉसिबल है। और इस केस में पहला वाला देख लो, आपको लिखना होता है raw material consumed. Raw material इस तरीके से लिखेंगे, मैं आपको जैसे बता रहा हूं। अब आप लिख लीजिए मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट, मैं आपको बता रहा हूं, मैं जैसे बता रहा हूं पहले वैसे लिखते चले जाइए। तो पहले इधर आएगा to opening stock of RM और opening stock of work in progress. RM मतलब रॉ मटेरियल, जो आपका रॉ मटेरियल रहेगा वो जाहिर सी बात है क्लोजिंग स्टॉक इधर आएगा बाय क्लोजिंग स्टॉक आरएम और वर्क इन प्रोग्रेस अगर कुछ रहा तो। इधर आएगा टू परचेसेस, इधर परचेसेस क्या करेंगे आप, रॉ मटेरियल परचेस करेंगे। You can not buy work in progress. Work in progress कैसे बाय करोगे, रॉ मटेरियल बाय करोगे ना, वह आधा अधूरा गाड़ी दे दो, नहीं, नॉट पॉसिबल। फिर इधर आएगा टू रॉयल्टी, टू रॉयल्टी। अब रॉयल्टी किसके लिए, फॉर एग्जाम्पल कि आप कोई गाड़ी बना रहे हो, जगुआर लैंड रोवर से आपने कोई टेक्नोलॉजी ली है तो उसके लिए आपको उनको देनी पड़ेगी royalty. To power, to power, to wages, to power account, to wages account, agreed. जो कोई भी खर्चा आपका फैक्ट्री प्रीमाइसेस के लिए लगता है वो सारी चीज आ जाएगी। To depreciation on plant and machinery, ध्यान रहे ये फैक्ट्री में यूज होने वाली प्लांट एंड मशीनरी चाहिए तो इसका डेप्रिसिएशन इधर आ जाएगा, कॉस्ट है। To carriage inward, carriage inward, agreed, मतलब रॉ मटेरियल को लेके आने के लिए जो खर्चा लगेगा वो इधर। मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तब क्या होता है, कई बार स्क्रैप जनरेट होता है, राइट, तो स्क्रैप जनरेट होता है तो स्क्रैप को हम सेल करते हैं। So can I not say by sale of scrap, ध्यान रहे इधर माल नहीं बिकता, माल बिकता है नीचे ट्रेडिंग अकाउंट में, ये सेल ऑफ स्क्रैप। और राजा बेटा जी इधर आएगा by cost of goods manufactured, cost of goods manufactured.
ये इधर कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर्ड आ जाएगा बैलेंसिंग फिगर, और हमेशा ये बैलेंसिंग फिगर क्रेडिट में ही आएगा, it can not be on the debit side. तो कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर्ड, तो जरा एक बार देखिए इसके अंदर आपको चीजें समझ में आ रही है। तो to raw material, opening inventory, purchases less closing inventory क्यों किया मैं आपको समझाता हूं। फिर direct wages, direct expenses, prime cost को भूल जाओ। फैक्ट्री ओवरहेड्स में उन्होंने बताया royalty, hire charges, right, repairs and maintenance, अगर फैक्ट्री से रिलेटेड कोई भी रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस है तो वो, और फिर डेप्रिसिएशन, फैक्ट्री कॉस्ट आया, राइट, ओपनिंग डब्ल्यूआईपी जो मैंने ऊपर ले लिया था, और by product at net realisable value जो मैंने बताया ना, स्क्रैप, स्क्रैप को आप यहां पर क्या लिखोगे, net realisable value selling price पर, क्लोजिंग वर्क इन प्रोग्रेस, और बेटा जी ट्रेडिंग अकाउंट में जाएगा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। अब बेटा जी पूरी बात ध्यान से सुनिए, ये ट्रेडिंग अकाउंट में जाएगा, ये मैंने सिंपल भाषा में आपको बताया। अब बेटा यहां पर ये जो क्लोजिंग स्टॉक है ना इधर रॉ मटेरियल का, ये क्रेडिट में लिखने की जगह पे मैं डेबिट में भी तो लिख सकता हूं, बट डेबिट में अगर लिखना होगा तो मुझे क्या करना होगा, माइनस। तो उसी को वो बोलते हैं आरएम कंज्यूम्ड। आरएम कंज्यूम्ड का फॉर्मूला क्या है, जैसे मान लो तुम्हारे पास पांच लड्डू थे, तुमने दस लड्डू और परचेस किए और उसमें से छह लड्डू बच गए, तो ऐसा कैसा छह लड्डू बच गया, तो जाहिर सी बात है पांच और दस पंद्रह, पंद्रह में से छह बचे हुए तो नौ तुम खा गए, नाइन इज कंज्यूम्ड, बराबर है ना। इसी को बोलेंगे ओपनिंग स्टॉक, इसको बोलेंगे परचेसेस, इसको बोलेंगे क्लोजिंग स्टॉक। इंस्टीट्यूट क्या बोलती है कि आप कंज्यूम्ड निकाल के बताओ। हम बोले क्या टेंशन है भाई, हम CA के स्टूडेंट है, निकाल देंगे कंज्यूम्ड। कंज्यूम्ड का फॉर्मूला क्या है, opening plus purchase minus closing consumed, opening plus purchase minus closing consumed, यही तो लिखा है, opening plus purchase minus closing, ये इधर निकल गया कंज्यूम्ड, आरएम कंज्यूम्ड, ठीक है। डायरेक्ट वेजेस आपको बताया, डायरेक्ट एक्सपेंसेस आपको बताया, फैक्ट्री में रिलेटेड जो भी खर्चे वो सारे इधर आ जाएंगे। क्रेडिट साइड में आ जाएगा आपका sale of scrap, but sale of scrap आपको कौन सी वैल्यू पर लेना, अगर बिका नहीं है so you have to take it at NRV, नहीं बिका है तो भी एनआरवी पर लोगे। सेलिंग प्राइस क्या है स्क्रैप का, स्क्रैप का बोलो, बाय प्रोडक्ट का बोलो, राइट। जैसे गाय देती है दूध, दूध के बाद में बच गया उसका शेण, राइट, तो शेण का क्या लेने का, एनआरवी। <laughs> और उसके बाद में आपका closing work in progress, right, जो हमने ऑलरेडी बता दिया था, और फिर वो सॉल्व हो जाएगा। जल्दी से बताओ इसमें कोई दिक्कत है क्या, कोई एतराज है क्या? मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट अभी आपके जबान पर होना चाहिए इस एग्जाम में या आने वाले एग्जाम में, मैं इसको एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि इस पर शायद क्वेश्चन आए, क्वेश्चन आए ना आए, बट आपको मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट आनी चाहिए। अब ये मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट का जो कॉस्ट निकला ना, वो कॉस्ट जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में। ये देखो इधर मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बना है, फिर उसका ट्रेडिंग अकाउंट में दिख रहा है क्या, ये इधर मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट का क्या निकला, कॉस्ट। ये कॉस्ट कहां जाता है, ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में जाता है। देख लो इधर वन लाख नाइनटीन थाउजेंड, सो मैन्युफैक्चरिंग से निकला कॉस्ट और वो कहां जाएगा? ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में। अब बेटा जी मैं अज्यूम करके चलता हूं कि आपको ट्रेडिंग और पी एंड एल अकाउंट आपने इसके पहले सुना होगा और ये रिवीजन बैच है, तो मैं आप सभी लोगों को डायरेक्टली अभी होमवर्क दे रहा हूं और वो कौन से लेवल का होमवर्क है। सो मैं आपको बता रहा हूं, पहले मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट पढ़ने का, राइट। अनफॉर्चुनेटली पहले नॉन मैन्युफैक्चरिंग पढ़ते बच्चे, बट पहले मैन्युफैक्चरिंग पढ़ने का, और उसके अंदर आपको मैं बता रहा हूं ये ट्रेडिंग अकाउंट का फॉर्मेट है। मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट का फॉर्मेट मैंने आपको बताया, ट्रेडिंग अकाउंट का फॉर्मेट है, राइट। ये सब चीजें आपको आनी चाहिए, ट्रेडिंग अकाउंट का फॉर्मेट। तो मुझे पूछा गया कि सर इधर तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन नहीं लिख रहे, क्योंकि ये कौन सी एंटिटी की बात कर रहे हैं, डीमार्ट की बात कर रहे हैं। मेजॉरिटी क्वेश्चन इसी तरीके से आता है। सो डीमार्ट कभी भी रॉ मटेरियल नहीं बाय करता, वो डायरेक्टली फिनिश गुड्स बाय करता है, इसीलिए वहां पर डायरेक्टली आप ये देखिए कैसे वर्कआउट होता है। तो ये तो हो गया मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट। उसके बाद में ट्रेडिंग अकाउंट अगर बनता, सो ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर क्या आ जाता, cost of manufacturing, manufacturing cost आ जाता ना। बट अगर मान ले तुम्हारी एंटिटी का ही नाम है, right, Big Bazaar, DMart, right, grocery store, so वो बंदे मैन्युफैक्चरिंग नहीं करते, तो उनके पास क्या होता है, to opening stock of finish goods, to purchases, right, to carriage. Please confuse ना हो, तुम बोलेगा सर कैरेज इनवर्ड और वेजेस हमारी टीचर, सुंदर टीचर बताती थी कि ये तो जाता है ट्रेडिंग अकाउंट में, आप उसको मैन्युफैक्चरिंग में भी लेके गए। भाई साहब अगर मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बनाते हो तो मैन्युफैक्चरिंग में जाएगा और फिर वहां से कॉस्ट डायरेक्टली उतर के आएगी ट्रेडिंग में। बट जब आप माल बाहर से मंगा रहे हो, finish goods as it is मंगा रहे हो, जैसे शर्ट मैंने एज इट इज मंगाया, मैंने मैन्युफैक्चरिंग नहीं की, तो उस केस में बेटा जी उसका कैरेज इनवर्ड, उसका वेजेस जो कुछ भी है वो सारा कहां जाएगा, ट्रेडिंग अकाउंट में। तो ये ट्रेडिंग एंटिटी होती है, trading entity like for example DMart etcetera. तो उस केस में आपके डेबिट साइड में आएंगे कॉस्ट, क्रेडिट साइड में आप लिखेंगे sales, closing stock, right, etcetera etcetera. तो राजा बेटा जी मैं आपको लिए चलता हूं इस जगह पे। तो मैं चाहूंगा कि आपको अब जो करना है वो ट्रेडिंग अकाउंट। तो कुछ बच्चों को एक कंफ्यूजन जरूर हो सकता है कि सर एक आइटम मैन्युफैक्चरिंग में भी आ रहा है और एक आइटम ट्रेडिंग में भी आ रहा है। ट्रेडिंग में तब आ रहा है जब ये ट्रेडिंग एंटिटी है सिर्फ, तो वेजेस ट्रेडिंग में जाएगा। बट मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बनाओ बोले तो मैन्युफैक्चरिंग में जाएगा वेजेस, मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बोला तो रॉयल्टी मैन्युफैक्चरिंग में जाएगा। Carriage inward will go in manufacturing account if they ask you to prepare what, manufacturing account. But अगर उन्होंने मैन्युफैक्चरिंग के बारे में नहीं बोला है तो आपका कैरेज इनवर्ड, आपका वेजेस, आपके सारे एक्सपेंसेस कहां जाएंगे बेटा जी, it will go into the trading account. I hope the point is clear. So trading account का फॉर्मेट आपको बनाना चाहिए, ठीक है। अब ट्रेडिंग अकाउंट के बाद में इसके नीचे आपको और एक आइटम दिया हुआ है जिसका नाम है पी एंड एल अकाउंट। आजा आजा आजा, डुडुम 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 डुडुम, ये ट्रेडिंग ये ट्रेडिंग ही करा रहे। हाँ, ये रहा P and L account. P and L account का रूल सिंपल है, जिसका कोई नहीं उसका पी एंड एल अकाउंट है। सारे other expenses P and L account के डेबिट साइड में, सारी इनकम पी एंड एल के क्रेडिट साइड में। ये दिख रहा है क्या? सारे एक्सपेंसेस डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सारे डेबिट साइड में, और सारी इनकम राइट डायरेक्ट और indirect it will go into what, P and L account.
गुड्स का सेल सिर्फ ट्रेडिंग अकाउंट में जाता है, बट बेटा जी गुड्स के अलावा किसी भी वस्तु को बेचो, किसी भी वस्तु पर होने वाला प्रॉफिट ये कहां जाएगा? पी एंड एल अकाउंट। मतलब जिसके अंदर हम ट्रेड करते हैं ना वो जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट में, बट जिसमें ट्रेडिंग ही नहीं करते, जैसे फॉर एग्जांपल मुझे रेंट मिला, मुझे इंटरेस्ट मिला, this will go where in my P and L account. Discount received, it will go in my P and L account. So that's what I am talking about P and L account. और उसके नीचे यहां पर बस हो गया थोड़ा सा, क्यों नहीं, पांच मिनट में हो जाएगा। उसके बाद में आपका बैलेंस शीट का फॉर्मेट है, and you have to complete the balance sheet format also completely thoroughly, और उसके बाद में हम आगे की चर्चा कर पाएंगे। सो बैलेंस शीट भी आपको लिख कर लाने का है। तो अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, मैं आपसे जो क्वेश्चन पूछूंगा उसका आंसर मुझे तुरंत चाहिए। मैं पूछता हूं, रावण क्यों हारा? रावण क्यों हारा? मतलब आप देखेंगे तो रावण शक्तिमान था, रावण के पास वर थे, सब चीजें थी, फिर भी रावण क्यों हारा? रावण क्यों हारा? तुमने बोला सीता को भगा के ले गए इसलिए, तो नहीं। फिर मैं तो आजकल देखता हूँ पॉलिटिकल फील्ड में कैसे कई सारे लोग हैं अहंकार, ओके, और क्या, पॉलिटिकल लोग ऐसे कई सारे गलत काम करते हैं बट फिर भी जीतते रहते हैं। तो मैं इन चीज़ को मानता नहीं हूँ कि मैं प्रैक्टिकल चीज़ देखकर बता रहा हूँ। You are absolutely right Piyush Goenka ji, it was over confidence, it was over confidence. Vibhishan ने धोखा देना ये इतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं था, राइट, क्योंकि उनको जब पता चल गया कि विभीषण ये सब चीज़ें प्लान करने वाला है तो उतना बड़ा इशू नहीं था वो, उसको टैकल किया जा सकता था। बट जब आदमी के दिमाग में, जैसे मान लो मरने से अच्छा, हमारे लोगों को मारने से अच्छा, हमारे सिपाहियों को मारने से अच्छा तो हम ये करते थे कि हम गिव अप कर देते कि जब हमको पता ही था तो हारने वाले। बट ओवर कॉन्फिडेंस एक ऐसी चीज़ है ना कि जो लेकर डूबती है और उससे बचाव कर ही नहीं सकते, क्योंकि इस केस में आपके दुश्मन आप खुद हो, कोई और नहीं, बाहर वाला व्यक्ति है ही नहीं। आपको पराजित करने वाला व्यक्ति आपके अंदर विराजमान होता है और इसकी वजह से दिक्कत है। तो बोलने का तात्पर्य क्या है कि आपको अब मैं बोल रहा हूँ ये होमवर्क करके आना, और trading P and L account, manufacturing account, right, और आज आप जल्दी भी थोड़ा सा छूट जाओगे, मैं बोल रहा हूँ करके आना। बट कुछ बच्चे ऐसे रहेंगे फिर भी कि मुझे ये आता है, मेरा इलेवन ट्वेल्थ में हुआ है, मुझे तो ये ईजी आता है। बट मैं आपको बता रहा हूँ मेरे एक्सपीरियंस से ये क्वेश्चन हमेशा आया है, दो बार इस पर बीस मार्क के क्वेश्चन आए, तो मतलब icai इसको वेटेज बहुत ज़्यादा देती है।
और यदि आप ओवर कॉन्फिडेंस में जा रहे हो तो सोच लो icai जिसको 20 मार्क देती है वो चीज़ इंपॉर्टेंट है। और मैंने बताया कि आप इलेवन ट्वेल्थ में हो, कॉमर्स में हो, किस में भी हो, आपको ये वाला टॉपिक तो आना ही चाहिए। तो अगर ये वाला टॉपिक आना ही चाहिए ऐसी बात है तो बेटा जी इसके जो फॉर्मेट्स है वो आपके ज़बान पर होने चाहिए, क्योंकि कल जब मैं बात करूंगा तब उसमें संघर्ष ना, ये आइटम किधर जाएगा, इधर जाएगा कि उधर जाएगा, ऐसा जाएगा कि उधर जाएगा, तो फिर बात खत्म हो जाएगी। तो ये वाला आइटम आपको आना ही चाहिए और इसके लिए इसका फॉर्मेट सभी लोग नोटबुक में लिख कर लाएंगे। नहीं लिख के आओगे तो मेरी जिम्मेदारी नहीं है, मैं, मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ, आप आपकी पराजय के लिए रिस्पॉन्सिबल रहेंगे। तो ध्यान रखना, पराजय करने वाला व्यक्ति वो रावण हमारे अंदर ही स्थित है। उस रावण को कभी अपने आप पर विजय मत पाने देना, आप पर विजय मत पाने देना, राइट। तो जब जब आपको ओवर कॉन्फिडेंस हो तब उसको बोलना कि भाई शांत हो जा। एक कार्डियोलॉजिस्ट इतना ज़्यादा उसको आने के बावजूद भी उसके हाथ से पेशेंट्स मरते ही है, राइट। सभी लोगों को अपने अपने क्षेत्र में परफेक्ट होने के बावजूद भी वो गलतियां करते हैं, राइट। तो हमें ये विनम्रता से एग्री करना पड़ेगा और अगर सर बोल रहे कि करके आ जाओ तो मैं करके आऊँगा। ये वाला विचार महान है और इस विचार से आप ये काम करोगे, ठीक है। तो अब देखो प्रिया अग्रवाल वापस हो गई एकदम से, एकदम से ही वो छोड़ चुकी है अपने लेवल को और बोल रही कि सर जो एग्जाम में क्वेश्चन आया था वो सॉल्व कर सकते हो कि अरे छोरी मैं तेरे को क्या बता रहा हूँ वो बात पकड़ी नहीं। अभी हम कॉन्सेप्ट सीख कर जा रहे हैं बट तुझे चाहिए कि वो क्वेश्चन ही चाहिए। इतना शॉर्टकट नहीं रहता है, कुछ चीज़ों के लिए प्रोसेस से जाना पड़ता है, दही जमाने के लिए उस प्रोसेस से जाना पड़ता है। तो जल्दबाजी करेगी तो मतलब नहीं है, और करना है तो चार पाँच दिन बाद आना, डायरेक्टली लेक्चर में दिख जाएगा कैसे सॉल्व किया है। चार पाँच दिन मतलब कल परसों आना, डायरेक्टली लेक्चर में दिख जाएगा। और अगर तुझे लगता है कि नहीं मैं उतना पेशेंस रख सकती हूँ तो फिर मेरे पर भरोसा रख और आराम से कर, ठीक है। सो मेरे राजा बेटा जी, मेरे प्यारे प्यारे रसगुल्ले, जल्दी से होमवर्क करके आना, राइट। और मुझे कल मिलोगे आप इसी समय। और अब टाइम एडजस्ट करना पड़ेगा क्योंकि अब हमारा पूरा हो भी गया है, तुम्हारी ऐप ऐप भी सब ठीक हो गई है, तो अब टाइम एडजस्ट करना पड़ेगा और वो हम जल्द करेंगे। इसके लिए प्यार से बाय बाय बोलो अपने सर को, राइट। सो रसगुल्लो प्यार से bye bye, God bless you all, take care, lots of love, नमस्ते।